Hello friends, computer science Gurukul channel पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। Basic of operating system short course का आज लेक्चर नंबर सेकेंड है, जो कि है आपका इंट्रोडक्शन ऑफ OS. वो भी OS के इंट्रोडक्शन पार्ट में हम लोग आज देखेंगे कि OS की डिफिनीशन क्या होती है, यानी सिंपली समझने की कोशिश करेंगे फॉर्मल और इनफॉर्मल वे में कि आपका operating system होता क्या है। तो चलिए आइए देख लेते हैं कि आज का जो हमारा लेक्चर है उसका कंटेंट क्या है। सबसे पहले हम लोग जानेंगे what is operating system, यानी सिंपल लैंग्वेज में समझने की कोशिश करेंगे कि आपका operating system क्या होता है ताकि आपको वो समझ में आ जाए। उसके बाद फिर हम लोग देखेंगे कि एग्जाम्पल ऑफ operating system, यानी कुछ एक एग्जाम्पल देखेंगे operating system के, ताकि आपको आइडिया लग जाए कि आप डे टू डे लाइफ में जो भी डिवाइसेस यूज़ करते हैं, चाहे वो आपका मोबाइल हो, डेस्कटॉप हो या फिर लैपटॉप हो, तो उसमें किस तरह के operating system आपके इंस्टॉल्ड हैं और उसके operating system का नाम क्या है। उसके बाद फिर फाइनली हम लोग फॉर्मल डिफिनीशन देखेंगे operating system का कि क्या होता है operating system का डिफिनीशन। फिर जानेंगे लास्ट में कि एक पर्टिकुलर operating system जब भी किसी डिवाइस में इंस्टॉल्ड होता है, चाहे वो किसी भी तरह का डिवाइस हो, मोबाइल, डेस्कटॉप, लैपटॉप, तो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है, यानी वो किस तरह के फंक्शनैलिटी को परफॉर्म करता है। तो अगर आपको ये सारा कुछ जानना है तो आप इस पूरे वीडियो को शुरू से लेकर के लास्ट तक ध्यान से देख सकते हैं। मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक मेरे चैनल computer science gurukul को SCRIBE नहीं किया है तो SCRIBE बटन को प्रेस करके SCRIBE कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को भी आप प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन आपका ऑन हो जाए और जब भी कोई लेटेस्ट वीडियो मैं अपने चैनल पे अपलोड करूँ उसकी जानकारी, उसका नोटिफिकेशन इंस्टेंटली आपको आपके डिवाइस पे अवेलेबल हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस लेक्चर को। सबसे पहली चीज़, what is operating system. अगर सिंपल लैंग्वेज में बात करें, this is interface between computer user and computer hardware, यानी कि operating system आपका क्या है, एक यूज़र और computer हार्डवेयर के बीच में आपका एक इंटरफेस है। तो सिंपली अगर आप जब भी किसी कंप्यूटर से लॉगिन करते हैं या फिर मोबाइल में लॉगिन करते हैं तो आपको हार्डवेयर के अलावा, हार्डवेयर तो चलो आपको दिखता ही है बाहर ही बाहर, लेकिन अंदर में आपको कोई हार्डवेयर नहीं दिखता। हार्डवेयर के अलावा जो चीज़ भी आपको दिखती है that is called operating system. यानी operating system आपका क्या है, एक इंटरफेस होता है यूज़र और computer हार्डवेयर के बीच में। वो इंटरफेस इसलिए होता है ताकि एक पर्टिकुलर यूज़र computer हार्डवेयर को ऑपरेट कर सके operating system के हेल्प से, और जो काम कराना चाहता है वो कंप्यूटर से, यानी computer हार्डवेयर से, उससे वो क्या कर सके, करा सके। अगर आप इसको डायग्राम के थ्रू समझने की कोशिश करेंगे तो ये देखिए, ये हमारा जो है हार्डवेयर है। अगर आप इस डायग्राम में देखें तो ये हमारा क्या हो गया, हार्डवेयर हो गया, और यूज़र देखिए यहाँ पे इस लेयर पे है। तो जब भी यूज़र को कोई काम कराना होगा तो वो क्या करेगा, वो डायरेक्ट हार्डवेयर को कमांड नहीं देता है। अगर आप यहाँ पे वो क्या करेगा कि पहले किसी एप्लीकेशन को देगा कमांड कि हमें ये काम जो है कराना है, फिर वो एप्लीकेशन क्या करेगा, operating system को देगा और वो operating system आपका हार्डवेयर से इंटरेक्ट करता है और हार्डवेयर जो भी आउटपुट देगा operating system को, operating system उस एप्लीकेशन को, उसके बाद फिर फाइनली आपका जो है कर जाएगा। अगर आप इस चीज़ को ध्यान से देखें तो operating system से और कोई भी इंटरेक्ट नहीं करता है। operating system से जो आप, आपका टच में होता है वो होता है आपका हार्डवेयर, यानी हार्डवेयर को सिर्फ और सिर्फ operating system ही ऑपरेट कर सकता है और कोई ऑपरेट नहीं कर सकता है। और यूज़र को लगता है कि वो जो है operating system हार्डवेयर को ऑपरेट कर रहा है, लेकिन बेसिकली नहीं, वो डायरेक्टली हार्डवेयर को कमांड नहीं देता है, वो operating system या एप्लीकेशन के थ्रू कमांड देता है और उसके बाद फिर operating system ही हार्डवेयर को आपका जो है ऑपरेट करता है। तो सिंपल आपको ये जानना है कि operating system क्या होता है, इंटरफेस होता है आपके यानी यूज़र और हार्डवेयर के बीच में। तो अब चलिए आइए इसका देख लेते हैं कि फॉर्मल डिफिनीशन क्या होता है। दिस इज सिस्टम software, यानी ये आपका एक सिस्टम software होता है। यानी दिमाग में ये बात आती है कि operating system क्या है, तो operating system आपका एक software है, system software that manage computer hardware and software, जो कि क्या करता है, computer हार्डवेयर को भी मैनेज करता है और software को भी मैनेज करता है। तो सिंपल हो गया आपका कि this is system software that manage computer hardware and software. Simply ये सारी चीज़ें जो है मैनेज करता है हार्डवेयर से लेकर के software तक। अब चलिए आइए एग्जांपल देख लेते हैं कुछ एक operating system के। पहला एग्जांपल है Windows operating system, जो कि मो-, मोर जो है ये आपका फेमस operating system है। जो कोई भी Windows या फिर लैपटॉप या डेस्कटॉप यूज़ करता है वो operating system जो है Windows ही होता है। लाइनक्स OS, अगर आप डेवलपर हैं या फिर कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट हैं तो हो सकता है आपने लाइनक्स वगैरह का इस्तेमाल किया होगा। एंड्रॉयड आपका मोबाइल OS है, डेफिनेटली अगर आप मोबाइल यूज़र होंगे तो ज़्यादातर चांसेस है कि एंड्रॉयड ही होगा आपके उसमें मोबाइल में। फिर होता है आपका Mac OS, यानी अगर आपके पास मैकबुक है तो फिर आप जो है Mac OS को देख सकते हैं, मैकबुक वगैरह में होता है। उसके बाद फिर AIX, ये आपका IBM का यूनिक्स लाइक operating system है। अगर आप किसी कंपनीज में काम कर रहे होंगे, कोई रियल कोई इंटरप्राइज प्रोडक्ट वगैरह होगा तो आपको जो है AIX operating system देखने को मिला होगा। अब चलिए आइए देख लेते हैं कि क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है एक पर्टिकुलर operating system का। जो सबसे पहला रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है वो होता है आपका प्रोसेसर मैनेजमेंट, यानी कोई भी आपका computer हो, लैपटॉप हो, चाहे मोबाइल हो, उसमें प्रोसेसर लगा होता है, तो उस प्रोसेसर को मैनेज करना, मैनेज करना इन द सेंस कि किस तरह से प्रोसेसर आपका वर्क करेगा, उस पर कौन से टास्क या कौन सा प्रोग्राम एग्जीक्यूट होगा, ये सारा कुछ operating system की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है।
नेक्स्ट इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है मेमोरी मैनेजमेंट, यानी आपके सिस्टम में जो भी मेमोरी होगा, जिसको रैम बोलते हैं हम लोग, उसको भी मैनेज करता है, यानी किस तरह के डेटा को स्टोर करना है, किस तरह के डेटा को आपको डिलीट करना है, वो सारा काम आपका मेमोरी मैनेजमेंट में आता है। डिवाइस मैनेजमेंट, ऑब्वियसली जब भी आप कोई डिवाइस लेते हैं, चाहे लैपटॉप हो, डेस्कटॉप हो या फिर मोबाइल हो, उसमें आपके पेरिफेरल्स डिवाइस होते हैं, यानी एक्सटर्नल डिवाइस होते हैं। जैसे अगर आप computer की बात करें तो उसमें आपका कीबोर्ड होता है, माउस होता है, स्पीकर लगा सकते हैं, मोबाइल में आपका ईयरफोन होता है, तो चार्जर होता है, ये सारा कुछ। तो ये क्या होता है, जो भी डिवाइस एक्सटर्नल लगते हैं तो उसको भी मैनेज करने का काम आपका क्या करता है, operating system ही करता है, तभी वो सिंपल आपका वर्क करता है। नेक्स्ट है आपका file management. File management in the sense कि जो भी हार्ड डिस्क वगैरह आपके सिस्टम में लगे होते हैं उनको भी मैनेज आपका operating system ही करता है। सिक्योरिटी रिलेटेड चीज़ें भी आपके operating system देखता है। इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं आपके इस computer system में, उन सबको उन सब के लिए रिस्पॉन्सिबल आपका operating system ही होता है, ताकि आपका computer अच्छे तरीके से वर्क कर सके। अब आपको ये बात पता होगा कि this will be very difficult to operate computer without operating system, यानी ये बहुत ही आपके लिए टफ हो जाएगा या किसी के लिए भी टफ हो जाएगा अगर आपके computer में operating system नहीं है और आपको जो है ऑपरेट करना है। तो होप आज के लेक्चर से आपको इतना पता चला होगा कि operating system क्या होता है, किस तरह से operating system का फॉर्मल डेफिनेशन आप दे सकते हो अगर आपको ज़रूरत पड़ा तो, कौन-कौन से operating system है, क्या उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप इसको जो है लाइक कीजिए, कंप्यूटर साइंस के स्टूडेंट्स के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। Thank you for the watching.